तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप लोगों को स्वागत है Archana kitchen kanpur में। तो दोस्तों, आप कहीं सफ़र में जा रहे हो या कहीं घर में हो तो पूड़ी पराठा खाने का मन है तो आप ये सब्ज़ी बनाकर खाइए पराठे के साथ या पूड़ी के साथ, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो यहाँ पर मैंने सात से आठ आलू ले लिए हैं और चलते हैं बनाना शुरू कर देते हैं। तो आज मैं आपको लिए लेकर आई हूँ दो रेसिपी एक ही साथ। तो यहाँ पर मैंने आलू छः से सात आलू ले लिए हैं, मीडियम साइज़ के हैं। तो आलू हमारे जो है ना वो मैंने उबाल करके लिए हैं। इन्हें मैंने टुकड़े से काट लिया है छोटा छोटा पीस, और काट के इनको चलते हैं फ्राई करते हैं। तो यहाँ पर आज मैं बनाऊंगी जीरा आलू, बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये जीरा आलू। अगर आप एक बार बना लेंगे तो बच्चों के लंच बॉक्स में भी रख देंगे तो बच्चे आपसे बार बार डिमांड करेंगे बनाने के लिए। तो बस यहाँ पर मैंने तेल डाल दिया है एक छोटी चम्मच, और तेल डालने के बाद में मैंने तेल अच्छे से गर्म हो गया तो यहाँ पर मैंने जीरा डाल दिया। जीरा डालने के बाद में तीन से चार हरी मिर्च काटी थी वो मैंने डाल दी है, और डाल करके अब डाल देते हैं आलू को, और आलू भी अच्छे से कला लेते हैं। तो इनको बढ़िया से फ्राई करना है हमको आलू को एकदम बहुत ही अच्छे से, एकदम ये इनमें जो हल्का सा नीचे करारापन आ जाएगा। तो आप ये पूड़ी या पराठे के साथ खाइएगा सुबह नाश्ते में, या आप कहीं सफ़र में जा रहे हो ले जाइए पूड़ी और पराठा साथ में, बहुत ही टेस्टी लगेगी ये सब्जी। तो बस यहाँ पर हल्की से फ्राई हो चुकी है, तीन चार मिनट हो चुके हैं। तो बस यहाँ पर डाल देते हैं कुछ मसाले। तो एक छोटी चम्मच मैंने ले ली है हल्दी, एक छोटी चम्मच लिए गरम मसाला, एक छोटी चम्मच ले ली है मैंने लाल मिर्च, और स्वाद के अनुसार ले लेते हैं नमक, और यहाँ पर एक छोटी चम्मच डाल देते हैं धनिया पाउडर। और इसे अच्छे से मिक्स करके पाँच से सात मिनट इनको फ्राई होने देते हैं। धीमी आंच में मुझे फ्राई करना है दोस्तों, कि बहुत ही अच्छी ये सब्जी, खुशबू तो बहुत ही अच्छी आ रही है इसमें, और दोस्तों बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। सुबह आप नाश्ते में खाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो ये देखिए दोस्तों, हमारी जो सब्जी है वो एकदम बढ़िया से फ्राई हो चुकी है। तो यहाँ पर गैस को कर देते हैं बंद, और यहीं पे मैं डाल देती हूँ हरी धनिया। हरी धनिया डाल करके मिक्स कर देते हैं, और इसमें खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही और सब्जी हमारी बहुत ही टेस्टी बनी है। तो चलिए बस इसे फटाफट मैं सर्व कर लेती हूँ, और ये मैं पूड़ी के साथ सर्व करूँगी। तो ये देखिए दोस्तों, हमारी जो सब्जी है वो बन करके रेडी हो गई। तो इसे निकाल लेते हैं एक बॉल्स में, और ये मैं निकाल करके रख लेती हूँ। अगर हमारी ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आ रही हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, चैनल को सब्सक्राइब लाइक ज़रूर कर लेना। और चलते हैं अब दूसरी सब्जी बनाने। तो यहाँ पर दूसरी सब्जी यहाँ पर मैं शुरू कर देती हूँ दूसरी रेसिपी। तो यहाँ पर मैंने फिर से चार से पाँच आलू लिए हैं उबले, इन्हें हाथ से बढ़िया से फोड़ लेती हूँ। तो यहाँ पर फोड़ने के बाद में अब मैं ये रख देती हूँ साइड में। और दोस्तों ये मैं सब्जी बना रही हूँ, फिर से मैंने वही कढ़ाई ली है और ये सब्जी मैं बना रही हूँ चावलों के साथ, फेवरेट। और दोस्तों यहाँ आप चले जाइए, इटावा साइड चले जाइए, ये सब्जी बहुत ही फेमस है, मट्ठे के आलू। तो यहाँ पर आज मैं बनाऊंगी मट्ठे के आलू। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने जीरा डाल दिया है तेल डाला, तेल अच्छे से गर्म हो गया तो मैंने जीरा डाल दिया। जीरा डालने के बाद में दो से तीन हरी मिर्च काटी थी, वो मैंने डाल दी। इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। तो बस यहीं पर मैं डाल देती हूँ टमाटर। अगर आपको टमाटर पसंद है तो आप डालिएगा मट्ठे आलू में, मक्की नहीं पसंद है तो आज मत डालिएगा। तो मैंने टमाटर डाल दिया है। टमाटर डालने के बाद में अब मैं इसमें अच्छे से मिक्स कर देती हूँ और मिक्स करने के डाल देती हूँ मसाले। तो यहाँ पर एक चम्मच मैंने छोटी चम्मच ली है धनिया पाउडर, छोटी चम्मच ली है हल्दी पाउडर और यहीं पर मैं ले देती हूँ छोटी चम्मच मैंने गरम मसाला, स्वाद के अनुसार नमक ले लिया है। चटपटे के लिए मैंने छोटी चम्मच ले ली है लाल मिर्च और इन्हें डाल करके अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो दोस्तों मसाले को अच्छे से पका लेते हैं, कम से कम तीन से चार मिनट तक बढ़िया से इन्हें पका लेते हैं। और दोस्तों अगर हमारी ये दोनों रेसिपी आप लोगों को पसंद आ रही हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब, लाइक ज़रूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो शेयर करिएगा और सपोर्ट भी आप लोग अपना प्यार आशीर्वाद देते रहिएगा। तो इधर जब तक मसाले भून रहे तब तक मैंने ले लिया है दही। दही में मैं थोड़ा सा मथानी चला देती हूँ और इसे अच्छे से फेंट देते हैं। तो जो दही था वो मैंने फेंट लिया है और इधर आप देख सकते हैं मसाले जो है ना हमारे बहुत ही अच्छे से पक गए हैं। तो बस यहाँ पर मैं डाल देती हूँ आलू और आलू डाल करके मसाले में अच्छे से मिक्स कर देते हैं और गैस को मैं कर देती हूँ बंद, जिसमें कि गैस हल्की सी बंद कर देती हूँ पाँच मिनट के लिए, जिसमें कि मैं मट्ठा डालूँगी तो मट्ठा हमारा फटे ना, दही हमारा। तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ दही और दही डाल करके अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और मिक्स करने के बाद में दोस्तों मुझे इसे चलाते रहना है, जिसमें कि हमारा जो दही है वो फटे ना और इसका टेस्ट बिल्कुल बढ़िया सा बना रहे। तो यहाँ पर गैस को अब दोबारा से ऑन कर देते हैं और इसे मैं अच्छे से चलाते रहते हैं और इसकी ग्रेवी, तो दोस्तों इसकी ग्रेवी जो है वो बहुत ही अच्छे से गाढ़ी एकदम बिल्कुल थिक हो जाती है। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी पानी और डाल दिया है और डाल करके इसे अच्छे से चलाते रहते हैं और गैस के बढ़िया से तेज कर देते हैं जिसमें कि इसमें उबाल जल्दी से आ जाए। तो बस इसे कम से कम दस से बारह मिनट पकाना है। तो मैं इसे इसी तरीके से चलाती रहूँगी। और ये देखिए बढ़िया से हमारी जो सब्ज़ी है वो एकदम पक करके रेडी हो गई है। तो चलिए इसे भी फटाफट मैं सर्व कर लेती हूँ। तो आप ये चावल के साथ खाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो ये रेसिपी हमारी बन करके भी रेडी हो गई है। और दोस्तों हमारी ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी ये भी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। चैनल को सब्सक्राइब, लाइक ज़रूर करना। हर दिन मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.